Hello friends, welcome back to my channel candies kitchen. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँ हरी मेथी की मसाले वाली पूरियाँ। ये जो पूरियाँ है खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ले ली हरी मेथी और जितनी हमने पूरी बनानी उसके हिसाब से मैंने मेथी ले ली और मेथी को मैंने तीन से चार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके बाद जो हमने मेथी ली थी उसे हम कैंची से थोड़ा बारीक बारीक कट कर लेंगे। ये जो Methi ki puri है आप इसे अचार के साथ या फिर नाश्ते में आप ऐसे ही खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो जो हमने मेथी ली थी वो मैंने इस तरह से ऐसे से अच्छे से कट कर लिया है। इसके बाद हम इसके अंदर मिलाएंगे टमाटर। तो एक टमाटर को मैंने इस तरह मिक्सी के जार के अंदर इसे अच्छे से पीस लिया है। इसके बाद इसमें डालेंगे हम बेसन। तो मैंने तीन छोटे चम्मच बेसन लिया है। इससे जो पूरियों का टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। साथ ही पूरियों को खस्ता बनाने के लिए मैं इसके अंदर डाल रही हूँ तीन छोटे चम्मच सूजी। तो मैंने जितना बेसन लिया है उतना ही मैंने इसके अंदर डाला है सूजी। और इसके बाद इसमें डालेंगे हम हरी मिर्ची। तो मैंने एक हरी मिर्ची को इस तरह बारीक कट करके डाला है। और इसके बाद इसमें मिलाएंगे हम तिल। तो मैंने लिया है एक चम्मच तिल, सफ़ेद और काले दोनों मिक्स लिए हैं। और इसके बाद इसमें मिलाएंगे हम नमक। तो इसके अंदर मैंने डाला है हाफ चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसके अंदर मिला रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और इसके बाद इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इसके बाद इसमें डालेंगे अजवाइन। तो मैंने हाफ चम्मच अजवाइन लिया है। इसे हाथ पर इसे अच्छे से क्रश करके डालेंगे ताकि जो अजवाइन का जो फ्लेवर है इसके अंदर पूरे के अंदर आए। तो अजवाइन को इस तरह मैंने हाथ पे अच्छे से क्रश करके डाल दिया है। इसके बाद इसमें डालेंगे एक कटोरी गेहूं का आटा। अभी हमें इसके अंदर पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि मेथी भी पानी छोड़ती है, तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद आप देख सकते हो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा पानी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए एक सॉफ्ट आटा लगाकर हम तैयार कर लेंगे। और ये जो Methi ki puri है अगर आप एक बार बना लोगे तो ये दो से तीन दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो इस तरह मैंने आटे को लगाकर तैयार कर लिया है। इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। तो इसके बाद मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है और एक बार फिर से इसे अच्छे से गूँथ लेंगे। इस तरह मैंने आटे को अच्छे से गूँथ लिया है और ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा सूखा आटा। और इसके बाद जो हमने आटा मतलब पूरी का गूँथा है इसे ज़्यादा देर तक बिल्कुल भी नहीं रखेंगे और फटाफट से इसकी पूरी है जो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो बस सूखा आटा इस तरह लगाते जाएंगे और हम अच्छे से लोइयों को बनाकर तैयार कर लेंगे ताकि ये हाथ पे चिपके नहीं। तो मैंने थोड़ा सा सूखा आटा डालकर इस तरह लोई को बनाकर तैयार कर लिया है। इसके बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा सूखा ऊपर आटा डाल लेंगे और इसे अच्छे से बेल लेंगे।
तो इस तरह मैंने बेलन से इस पूरी को अच्छे से इस तरह बेल लिया है और इस तरह सारी जो पूरियाँ हैं वो भी हम इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने जो पूरी है वो अच्छे से बेल ली है और बाकी की जो पूरियाँ हैं वो भी इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हो जो सारी पूरियाँ हैं वो मैंने बनाकर तैयार कर ली है। तो चलिए इसे ऑयल में फ्राई कर लेते हैं। तो मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था और जो पूरियाँ बनाई हैं वो इस तरह ऑयल के अंदर डाल देंगे और इसे मीडियम आंच पर इन पूरियों को हमें अच्छे से ऑयल के अंदर फ्राई कर लेना है। तो इस तरह पूरियों को हम अलटते पलटते हुए अच्छे से इस ऑयल के अंदर हम अच्छे से इसको फ्राई कर लेंगे। और इस तरह हमारी जो पूरी है आप देख सकते हो एक तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो इसे पलट कर हम दूसरी तरफ से भी अच्छे से सेक लेंगे। इसके अंदर हमने सूजी का यूज़ किया था, जिससे ये जो पूरी है बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनती है। तो आप देख सकते हो पूरियों को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। इस तरह ऑयल से इसे बाहर निकाल देंगे और जो बाकी की पूरियाँ हैं उसे भी इसी तरह ऑयल के अंदर हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आंच को हमें मीडियम ही रखना है और मीडियम आंच पर ही हम इन पूरियों को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह मैंने सारी जो पूरियाँ हैं वो बनाकर तैयार कर ली है। तो आप देख सकते हो हमारी जो टेस्टी सी मसाला वाली मेथी की जो पूरियाँ हैं वो बनकर तैयार हो चुकी हैं। दिखने में जितनी अच्छी है उतनी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। आप इन पूरियों को चटनी या फिर अचार के साथ भी खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो आपको मेरी ये मेथी की masala Puri की recipe कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।